गुद मॉनिंग स्टूडेंट्स तो कुछ स्टूडेंट्स को डेट क्लेर नहीं है शायद वो सोच रहे हैं कि बी ए फ़र्ट समेस्टर बी ए थर्ड समेस्टर और बी ए फिप्ट समेस्टर का रिजल्ड 11 मार्च को आ जाएगा तीनों समेस्टर का तो ऐसा नहीं है, हमने आपको पहले भी अपडेट दे दी थी वीडियो बनाकर, तो इस चैनल पर वीडियो है पूरी डिटेल में, आप वो जाकर देख सकते हैं, और इस वीडियो में भी हम क्लेर कर देते हैं आपको डेट, तो सबसे पहले आपको बता दें कि बीए क्लासेज का रिजल्ट 15 मार्च से 25 मार्च तक पब्लिश हो जाएगा, तीनो समेस्टर का, बीए 1 समेस्टर का रिजल्ट 15 मार्च से 20 मार्च के बीच बीच में पब्लिश हो जाएगा, 15 मार्च को भी हो सकता है 16 को भी, 17 को भी, 18 को भी, 19 को भी, और 20 को भी और वी ये 3 में का रिजल्ट 16 मार्च से 22 मार्च के बीज बीज में पब्लिश हो जाएगा 16 मार्च को भी हो सकता है 17 को भी, 18 को भी, 19 को भी, 20 को भी, 21 को भी, और 22 को भी और बीए फिप समेस्ट का रिजल्ट 18 मार्श से 25 मार्श के बीच बीच में पब्लिश हो जाएगा 18 मार्श को भी हो सकता है 19 को भी 20 को भी 21 को भी 22 को भी 23 को भी 24 को भी और 25 को भी हो सकता है मतलब आप सब मान कर चलो 15 मार्श से 25 मार्श तक तीनों समेस्ट के रिजल्ट पब्लिश हो जाएगे G&U की ओफिचल वेबसाइट पर gndu.ac.in पर और जैसे ही आपका रिजल्ट आता है तो हम आपको बता देंगे तो इस चैनल के साथ जुड़े रहे हैं तब तक इस वीडियो को लाइक कर दो शेयर कर दो सभी फ्रेंस के साथ चैनल जुर सस्क्राइब कर लेना अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो और बेल एकिन जुरूर प्रेस कर देना ताकि हम जैसे ही कोई न्यू वीडियो आप को मिल जाए थैंक यू